देश में एक बार फिर से कोरोना के बढ़ रहे मामलों के बीच प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने राज्यों के मुख्यमंत्रियों के साथ बुधवार को एक अहम बैठक की। कोरोना के केस एक बार फिर से बढ़ने लगे हैं। दिल्ली, यूपी, कर्नाटक समेत 10 राज्य ऐसे हैं जहां खतरे के संकेत मिल रहे हैं। इसी मुद्दे पर राज्यों के मुख्यमंत्रियों के साथ बैठक में सभी पक्षों को सुनने के बाद पीएम मोदी ने संबोधित किया और बताया कि आगे के लिए क्या रणनीति अपनाई जानी चाहिए। इस बैठक में देश में एक बार फिर बढ़ रहे कोरोना संकट पर विस्तार से चर्चा की गई। इस मौके पर पीएम मोदी ने कहा कि कुछ राज्यों में पिछले दो हफ्तों से कोरोना के केस बढ़ रहे हैं, जिससे अलर्ट होने की जरूरत है। पीएम मोदी ने कहा कि पिछले दो सालों में ये हमारी चौबीसवीं बैठक है। कोरोना काल में जिस तरह से केंद्र और राज्यों ने मिलकर काम किया है और जिन्होंने कोरोना के खिलाफ देश की लड़ाई में अहम भूमिका निभाई है, वो काबिले तारीफ है और मैं सभी कोरोना वॉरियर्स की सराहना करता हूं। पीएम मोदी ने कहा कि कोरोना महामारी अभी पूरी तरह से खत्म नहीं हुई है। हमने देखा है कि कई देशों में इसके नए वेरिएंट सामने आए हैं। भारत में हम कोरोना को काबू में करने में सक्षम रहे हैं। कुछ राज्यों में जिस तरह से केस बढ़ रहे हैं, उससे हमें अलर्ट करने की जरूरत है। पीएम मोदी ने कहा कि ओमिक्रॉन और उसके सब वेरिएंट्स की तरह गंभीर परिस्थिति पैदा कर सकते हैं और ये यूरोप के देशों में हम देख सकते हैं। हमारे देश में लंबे समय के बाद स्कूल खुले हैं और ऐसे में कोरोना केस के बढ़ने से परिजनों की चिंता बढ़ रही है। कुछ स्कूलों से बच्चों के संक्रमित होने की खबरें आ रही हैं। राहत की बात यह है कि ज्यादा से ज्यादा बच्चों को वैक्सीन का कवच मिल रहा है। पीएम मोदी ने कहा कि मार्च में हमने 12 से 14 साल के बच्चों के लिए टीकाकरण शुरू कर दिया था। मंगलवार को 6 से 12 साल के बच्चों के लिए भी कोवैक्सीन टीके की अनुमति मिल गई है। सभी योग्य बच्चों का जल्द से जल्द टीकाकरण हमारी प्राथमिकता है। इसके लिए पहले की तरह स्कूलों में विशेष अभियान चलाने की जरूरत भी होगी। स्कूल के शिक्षक और बच्चों के माता-पिता इसे लेकर जागरूक रहें, हमें ये भी सुनिश्चित करना होगा। पीएम मोदी ने कहा कि तीसरी लहर के दौरान हमने हर दिन तीन लाख से अधिक केस देखे हैं। हमारे सभी राज्यों ने इन्हें बखूबी हैंडल किया और बाकी सभी सामाजिक आर्थिक गतिविधियों को भी गति दी। हमारे वैज्ञानिक और विशेषज्ञ नेशनल और ग्लोबल स्थिति को लगातार मॉनिटर कर रहे हैं। संक्रमण को शुरुआत में ही रोकना हमारी प्राथमिकता पहले से ही है, आज भी यही रहनी चाहिए। पीएम मोदी ने कहा कि टेस्ट, ट्रैक और ट्रीट की हमारी स्ट्रैटेजी को भी हमें उतने ही प्रभावी तौर पर लागू करना है। आज कोरोना की जो स्थिति है उससे ये ज़रूरी है कि अस्पतालों में भर्ती मरीजों में जो हमारे गंभीर इन्फ्लुएंजा के केस हैं उनका शत प्रतिशत आरटीपीसीआर टेस्ट हो। पीएम मोदी ने कहा कि इंफ्रास्ट्रक्चर के अपग्रेड का काम तेजी से चलता है, ये सुनिश्चित करना चाहिए। बिस्तर, वेंटिलेटर और पीएसए ऑक्सीजन प्लांट जैसी सुविधाओं के लिए हम काफ़ी बेहतर स्थिति में हैं, लेकिन ये सुविधाएं कार्यान्वित रहें, हमें ये भी सुनिश्चित करना होगा।
आपको बता दें कि भारत में कोरोना के बढ़ते मामले टेंशन बढ़ा रहे हैं। बीते 24 घंटे में कोरोना के मामलों में बड़ी बढ़ोतरी सामने आई है। स्वास्थ्य मंत्रालय ने बताया है कि देश में कोरोना के 2927 नए मामले सामने आए हैं, जबकि 32 लोगों की मौत हुई है। देश में अब तक कोरोना से मरने वालों की संख्या पाँच लाख तेईस हजार छह सौ चौवन हो गई है। राहत की बात भी है कि 24 घंटे में कोरोना से बाईस सौ बावन लोग ठीक भी हुए हैं। हालांकि एक्टिव मामलों की संख्या भी बढ़ोतरी बनी हुई है। अभी कोरोना के सोलह हजार दो सौ उन्नासी मरीजों का इलाज चल रहा है। अब तक कुल चार करोड़ पच्चीस लाख पच्चीस हजार पाँच सौ तिरसठ लोग ठीक हो चुके हैं, जबकि चार करोड़ तीस लाख पैंसठ हजार चार सौ छियानवे लोग संक्रमित हुए हैं। ये भी बता दें कि ये लगातार आठवां दिन है जब कोरोना के 2000 से ज्यादा मामले दर्ज किए गए हैं। 19 अप्रैल को दो हज़ार सड़सठ, बीस अप्रैल को तेईस सौ अस्सी, इक्कीस अप्रैल को चौबीस सौ इक्यावन मामले, 22 अप्रैल को पच्चीस सौ सत्ताईस, तेईस अप्रैल को पच्चीस सौ तिरानवे, चौबीस अप्रैल को पच्चीस सौ इकतालीस और 25 अप्रैल को देश में चौबीस सौ तिरासी नए मामले सामने आए हैं। भारतीय चिकित्सा अनुसंधान परिषद यानी कि आईसीएमआर ने जानकारी दी है कि भारत में मंगलवार को कोरोना वायरस के लिए पाँच लाख पाँच हजार पैंसठ सैंपल टेस्ट किए गए, यानी मंगलवार तक कुल तिरासी करोड़ उनसठ लाख चौहत्तर हजार उन्नासी सैंपल टेस्ट किए जा चुके हैं। कोरोना के बढ़ते केस के बीच पीएम मोदी ने लोगों से अलर्ट रहने की अपील भी की है। इस बीच ये अच्छी बात है कि अब 5 से 12 साल के बच्चों के वैक्सीनेशन का भी रास्ता साफ हो चुका है, क्योंकि जिस तरह से स्कूलों में कोरोना के मामले बढ़ रहे हैं वो लोगों की चिंता को बढ़ा रहा है। ज़रूरत इस बात की है कि स्कूल के टीचर्स और बच्चों के माता-पिता खुद तो वैक्सीन ले ही, चाहे वो पहला डोज हो या दूसरा या फिर बूस्टर डोज। साथ ही वो योग्य बच्चों का वैक्सीनेशन करवाकर उन्हें भी सुरक्षित करें और बाकी लोगों को भी जागरूक करने का काम करें, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग सुरक्षा कवच में आ सके। बाकी के अपडेट्स के लिए जुड़े रहिए janbhawanatimes के साथ। नमस्कार।